राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है। इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है।
भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है, लेकिन इससे देश के आम लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। शायद आपको जल्दी ये भाषण KANGANA रनौत के मुंह से सुनने को मिले, क्योंकि देश में साल 1975 में लगे आपातकाल पर एक movie आ रही है, EMERGENCY. KANGANA रनौत इस movie में INDIRA GANDHI का किरदार निभा रही है। साथ ही इसे लेकर विवाद भी छिड़ गया है कि इससे इंदिरा को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। इस movie के अलावा आपने न्यूज़ टीवी की बहस में EMERGENCY, आपातकाल शब्द का बहुत बार जिक्र सुना होगा, इस पर बहस भी देखी होगी। अब तो बाकायदा एक movie भी आ रही है। ऐसे में सवाल बन जाता है, आखिर EMERGENCY क्या थी? इंदिरा ने देश को आपातकाल में क्यों झोंक दिया था? ये एक दिन की घटना थी या कई सालों पहले इसकी पूरी पटकथा लिखी जा चुकी थी? EMERGENCY के दौरान क्या-क्या जुल्म हुआ, शायद आज के युवा को यह सब जानना चाहिए, क्योंकि अक्सर बीजेपी कांग्रेस को लेकर घर, परिवार, रिश्तेदार या यार दोस्तों के साथ चर्चा या बहस हो जाती है। तो आपातकाल के बाद की पीढ़ी के लिए लोकतंत्र पर लगे आघात को समझने के लिए उस समय की स्थितियों को जानना जरूरी है, जैसे कि मीडिया, सुप्रीम कोर्ट और संवैधानिक संस्थाएं आखिर उस दौर में कर क्या रही थी और क्या इनमें से किसी ने भी खुलकर इसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी। नमस्कार दोस्तों, Rang De Basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं rajeev choudhary. दरअसल लाल बहादुर शास्त्री जी की रूस में रहस्यमय मौत के बाद INDIRA GANDHI को प्रधानमंत्री बनाया गया था। यहीं से कांग्रेस के अंदर गुटबाजी कहो या उथल-पुथल मचनी शुरू हो गई थी। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस के बड़े एक नेता मोरारजी देसाई को पार्टी से बाहर का रास्ता भी दिखा दिया था। आपातकाल भले ही उन्नीस सौ पचहत्तर में लगा हो, लेकिन इसकी पूरी पटकथा, इसकी पृष्ठभूमि 27 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को आए सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले ने तैयार कर दी थी। दरअसल INDIRA GANDHI संविधान में बयालीसवां संशोधन करना चाहती थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस सुब्बा राव ने इसमें रुकावट डाल दी थी। यानी सरकार और सुप्रीम कोर्ट के बीच यहीं टक से टकराव शुरू हो गया था। दूसरा, गैर कांग्रेसी राजनीतिक दल भी इंदिरा हटाओ के नारे के साथ आगे बढ़ रहे थे। नतीजा उन्नीस सौ सड़सठ के बाद तीन साल के अंदर ही उन्नीस सौ इकहत्तर में देश में मध्यावधि चुनाव था। कांग्रेस में टूट-फूट और इंदिरा का विरोध होने के बाद भी इंदिरा को यकीन था कि उसकी पार्टी चुनाव जीत जाएगी। इंदिरा ने चुनावी रैली आरंभ कर दी और मंच से विपक्ष का नारा ही अपना हथियार बना लिया। इंदिरा अपने भाषण में एक ही बात कहती कि मैं कहती हूँ गरीबी हटाओ, और वो कहते हैं इंदिरा हटाओ। खैर उन्नीस सौ इकहत्तर में कुल पाँच सौ बीस लोकसभा सीटों पर चुनाव हुए। चुनाव में तीन सौ बावन सीट पर कांग्रेस को जीत मिली। इस चुनाव में कुल चौवन पार्टियों ने अपना भाग्य आजमाया था, लेकिन समूचे देश की निगाह एक सीट पर टिकी थी, INDIRA GANDHI की सीट, रायबरेली सीट, जहां विपक्ष ने समाजवादी आंदोलन से निकले राजनारायण को उम्मीदवार बनाया था।
इंदिरा को इस सीट से विजय घोषित कर दिया था। लेकिन राजनारायण को यह हार स्वीकार नहीं थी। राजनारायण ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में इंदिरा के खिलाफ याचिका डाल दी कि इंदिरा ने चुनाव जीतने के लिए अनुचित तरीकों का इस्तेमाल किया। लेकिन दूसरी तरफ प्रचंड बहुमत लेकर INDIRA GANDHI फिर से प्रधानमंत्री तो बनी चुकी थी। मार्च 1971 में चुनाव संपन्न हुए और दिसंबर 1971 में पाकिस्तान के दो टुकड़े। चुनाव और युद्ध से देश की आर्थिक स्थिति बिगड़ चुकी थी। हुआ यह कि महंगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी के चरम पर पहुंचने से नाराज देश भर के छात्र युवा बहत्तर साल के एक बुजुर्ग समाजवादी नेता जयप्रकाश नारायण, जिन्हें जेपी भी कहा जाता है, उनके पीछे अहिंसक और अनुशासित तरीके से लामबंद होने लगे। गुजरात में कांग्रेस की सरकार के खिलाफ छात्रों ने आंदोलन छेड़ दिया। जनवरी 1974 में हुआ यह आंदोलन पुलिसिया कार्रवाई के बाद और भड़क गया। INDIRA GANDHI ने अपनी ही कांग्रेस की सरकार को वहां से हटाकर राष्ट्रपति शासन लगा दिया। इस आंदोलन को जेपी का साथ मिला था। गुजरात से शुरू हुआ यह आंदोलन अब बिहार की राजधानी पटना तक पहुंच गया। पटना में भी सरकार के खिलाफ छात्र और युवा लामबंद होने लगे। गुजरात और बिहार की परिधि को लांघते हुए संपूर्ण क्रांति आंदोलन देश के अन्य हिस्सों में भी जंगल में आग की तरह फैलने लगा। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। रामधारी सिंह दिनकर की इन पंक्तियों को जेपी ने अपने आंदोलन का प्रमुख हथियार बना लिया या कहो नारों में शामिल कर लिया। जेपी के जज्बे ने देश की राजनीति की हवा का रुख ही पलट दिया था। उसी दशक में इंडिया इज इंदिरा और इंदिरा इज इंडिया भी कहा जाता था। लेकिन इस आंदोलन ने न सिर्फ राज्यों की कांग्रेसी सरकार बल्कि केंद्र की सर्वशक्तिमान INDIRA GANDHI की सरकार को भी भीतर से हिलाकर रख दिया था। इंदिरा के एक तरफ आंदोलन था तो दूसरी तरफ बेईमानी से चुनाव जीतने का केस, इसलिए चर्चा देश विदेश में हो चली थी। मामला हाई कोर्ट के जज जगमोहन लाल सिन्हा की कोर्ट में चला गया। चार साल तक सुनवाई चली। जज पर काफी दबाव था। बैकडोर से बार-बार उन्हें धमकी भी दी जा रही थी और परेशान भी किया जा रहा था, ऐसा जज साहब ने कहा। तो इस पर सिन्हा जी बिफर गए और रजिस्ट्रार को फोन लगाकर कहा कि ऐलान कर दे, 12 जून 1975 को फैसला सुना जाएगा। आखिरकार फैसले का दिन आया। हिदायत थी कि कोई जज साहब के फैसले पर कोर्ट रूम के अंदर ताली नहीं बजाएगा। जज के इस बयान के बाद सत्ता के गलियारों में खलबली मच गई। 12 जून 1975 जस्टिस सिन्हा ने भ्रष्ट आचरण के दो मानदंडों पर INDIRA GANDHI को दोषी ठहराया। साथ ही INDIRA GANDHI का चुनाव निरस्त कर दिया। उन पर छह साल तक चुनाव न लड़ने का प्रतिबंध लगा दिया और श्रीमती गांधी के चिर प्रतिद्वंदी राजनारायण सिंह को चुनाव में विजयी घोषित कर दिया। फैसला आते ही कुछ ही देर में दिल्ली के सफदरजंग रोड स्थित प्रधानमंत्री आवास पर INDIRA GANDHI के करीबियों की भीड़ जुटने लगी। आर के धवन की गिनती उस वक्त इंदिरा के सबसे करीबी लोगों में होती थी। वे इंदिरा के निजी सचिव थे। बताया जाता है अदालत का फैसला सुनने के बाद इंदिरा की पहली प्रतिक्रिया त्यागपत्र देने की थी। इस्तीफा भी टाइप हो गया था। मगर उस दौरान पश्चिम बंगाल के एक मुख्यमंत्री थे सिद्धार्थ शंकर रे। साल 2015 के एक टीवी इंटरव्यू में धवन ने दावा किया था कि EMERGENCY का विचार इंदिरा का नहीं बल्कि उस वक्त पश्चिम बंगाल के सीएम रहे सिद्धार्थ शंकर रे का था।
लेकिन इसका एक दूसरा दावा भी है। कहा जाता है उस समय INDIRA GANDHI इस्तीफा देने को तैयार थी। INDIRA GANDHI ने हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी, लेकिन 24 जून 1975 को सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस वी आर कृष्णा अय्यर ने हाई कोर्ट के फैसले को सही ठहरा दिया। इसके साथ ही कोर्ट ने आदेश दिया कि INDIRA GANDHI को एक सांसद के तौर पर मिलने वाले सभी विशेषाधिकार बंद कर दिए जाए और उन्हें मतदान से भी वंचित कर दिया गया। यानी अब इंदिरा के सामने कोई रास्ता नहीं बचा था। दूसरी तरफ जेपी के लगातार हमले जारी थे। आंदोलन पूरे देश में फैल चुका था। स्पेनिश लेखक जेवियर मोरो ने अपनी किताब द रेड साड़ी में लिखा कि इंदिरा इस्तीफा देना चाहती थी, लेकिन संजय ने उन्हें ऐसा करने से रोक दिया। वह मां को एक दूसरे कमरे में लेकर गए और समझा, अगर आपने इस्तीफा दिया तो विपक्ष आपको किसी भी बहाने जेल में डाल देगा। INDIRA GANDHI को बेटे sanjay gandhi की यह बात ठीक भी लगी। ये सब चलते चलते कई दिन बीत गए थे। अब 25 जून को दिल्ली के रामलीला मैदान में जेपी की एक बड़ी रैली होनी तय थी। ये तय था कि यह रैली INDIRA GANDHI और कांग्रेस सरकार का तंबू उखाड़ फेंकेगी, लेकिन प्रधानमंत्री आवास पर कुछ और ही चल रहा था। 25 जून की रैली की खबर पूरे देश में न फैल सके, इसके लिए दिल्ली के बहादुर शाह जफर मार्ग स्थित अखबारों के दफ्तरों की बिजली रात में ही काट दी गई। रात को INDIRA GANDHI के विशेष सहायक आर के धवन के कमरे में बैठकर sanjay gandhi और ओम मेहता उन लोगों की लिस्ट बना रहे थे जिन्हें गिरफ्तार किया जाना था। रातों रात देश के तत्कालीन राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद पर आपातकाल के पर्चे पर सिग्नेचर करा लिए गए। सुबह आकाशवाणी पर लोग इंदिरा को सुन रहे थे, जिसमें वह कह रही थी,
भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है। इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है।
इंदिरा के इस संबोधन के बाद देश पर आपातकाल लग गया। यानी इसका आधार वो प्रावधान था जो धारा तीन सौ बावन के तहत सरकार को असीमित अधिकार देता था। नंबर एक, INDIRA GANDHI जब तक चाहे सत्ता में रह सकती थी। दूसरा, लोकसभा विधानसभा के लिए चुनाव की जरूरत नहीं थी। तीसरा, मीडिया और अखबार सरकार के खिलाफ नहीं लिख सकते थे। और चौथा, सरकार कैसा भी कानून पास करा सकती थी। एक तरफ देश भर में सरकार के खिलाफ बोलने वालों पर जुल्म हो रहा था, विरोध कर रहे नेताओं को गिरफ्तार किया जाने लगा। जेपी समेत करीब 600 नेताओं को जेल में डाल दिया गया, जिनमें जेपी, अटल बिहारी वाजपेयी, मोरारजी देसाई, लाल कृष्ण आडवाणी, चौधरी चरण सिंह जैसे बड़े नेता शामिल थे। sanjay gandhi ने अपनी पार्टी के मुख्यमंत्री को उन लोगों की लिस्ट भी सौंप दी जो EMERGENCY का विरोध कर रहे थे। आदेश साफ था कि विरोध की हर आवाज को दबा दिया जाए। कांग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़ने वाली जयपुर और ग्वालियर की राजमाताओं को भी इस दौरान गिरफ्तार करके तिहाड़ जेल भेज दिया गया था। अखबारों में INDIRA GANDHI के खिलाफ कोई खबर न छपे, इसके लिए अखबारों की बिजली काट दी गई। अखबारों में सेंसरशिप लागू कर दी गई। कांग्रेस के बड़े नेता और अधिकारी अखबारों के दफ्तर में बैठकर हर खबर को पढ़ने के बाद छापने की इजाजत देते थे। कमोबेश पूरी मीडिया ही INDIRA GANDHI के सामने नतमस्तक हो चुकी थी, अगर कुछ अपवादों को छोड़ दे तो। इस पर लाल कृष्ण आडवाणी ने कहा था कि मीडिया को झुकने को कहा गया, वो तो रेंगने लगी।
न केवल भारतीय पत्रकार बल्कि विदेशी पत्रकारों पर भी EMERGENCY की गाज गिरी। विदेशी संवाददाताओं को उनकी खबरों के लिए गिरफ्तार तो नहीं किया जा सकता था, लेकिन उन्हें देश छोड़ने से मजबूर किया जाने लगा और निकाला जाने लगा। दूसरी तरफ sanjay gandhi ने देश को आगे बढ़ाने के नाम पर एक पांच सूत्रीय एजेंडा लागू कर दिया। इसमें परिवार नियोजन था, दहेज प्रथा का खात्मा था, वयस्कों की शिक्षा थी, पेड़ लगाना था, जाति प्रथा उन्मूलन पर काम करना आदि थे। बताया जाता है कि दिल्ली के सौंदर्यकरण के नाम पर sanjay gandhi ने एक ही दिन में दिल्ली के तुर्कमान गेट की झुग्गियों को साफ करवा डाला था, लेकिन पांच सूत्रीय कार्यक्रम में ज्यादा जोर परिवार नियोजन पर था। लोगों की जबरदस्ती नसबंदी कराई गई। 19 महीने के दौरान देश भर में करीब तिरासी लाख लोगों की जबरदस्ती नसबंदी करा दी गई। कहा तो ये भी जाता है कि पुलिस बल गांव के गांव घेर लेते थे और पुरुषों को पकड़कर उनकी नसबंदी करा दी जाती थी। हरियाणा के तत्कालीन मुख्यमंत्री बनारसी दास गुप्ता ने सिर्फ तीन हफ्ते में ही साठ हजार लोगों की नसबंदी के ऑपरेशन करवा दिए थे। इसके बाद दूसरे राज्यों पर भी दबाव पड़ा और उन्होंने अधिकारियों को टारगेट दे दिया। नसबंदी कराने वालों को एक सौ बीस रुपये या एक टीन खाने का तेल या एक रेडियो लेने का विकल्प भी दिया जाता था। देश भर में लोगों को जबरदस्ती पकड़कर नसबंदी कार्यक्रम चलाया गया। यानी देश में आपातकाल लगने के बाद अगर किसी की सबसे ज्यादा चर्चा हुई तो वो थे sanjay gandhi. sanjay gandhi और उनकी फौज ने आपातकाल के दौरान इतने जुल्म किए कि उस वक्त लोगों को आज भी याद करके सिरहन हो जाती है। मेनका गांधी sanjay gandhi की पत्नी और संजय के हर फैसले में उनकी सहमति हुआ करती थी। इसके अलावा मेनका गांधी ने एक न्यूज मैगजीन सूर्या भी शुरू की थी, जिसमें वो कॉलम लिखती थी और संजय के साथ ही खुद को कांग्रेस की विरासत का उत्तराधिकारी घोषित करने की कोशिश भी किया करती थी। कहते हैं उन्नीस महीने के आपातकाल के बाद इंदिरा को अपनी गलती और लोगों के गुस्से का अंदाजा हो चला था। अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को INDIRA GANDHI ने अचानक ही मार्च में लोकसभा चुनाव कराने का ऐलान कर दिया। इसी के साथ कई विपक्षी नेताओं को जेलों से रिहा कर दिया गया। हालांकि कई अन्य नेता भी, भी जेलों में बंद रहे, क्योंकि आधिकारिक तौर पर आपातकाल का अंत नहीं हुआ था। आधिकारिक तौर पर इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर को आपातकाल खत्म हुआ। इससे पहले सोलह से बीस मार्च को चुनाव हुए, जिसमें INDIRA GANDHI व कांग्रेस को मुंह की खानी पड़ी। जनता दल सहित विपक्षी पार्टियों को जबरदस्त सफलता हाथ लगी। उन्होंने लोकसभा की दो सौ अट्ठानवे सीटों पर जीत दर्ज की, जबकि कांग्रेस एक सौ चौवन सीटों पर सिमट गई। INDIRA GANDHI को स्वयं भी रायबरेली सीट से राजनारायण के हाथों हार का सामना करना पड़ा। कांग्रेस को बिहार और उत्तर प्रदेश, भारत के कई राज्यों में एक भी सीट नहीं मिली। चुनाव परिणाम आने के बाद इक्कीस मार्च को आखिरकार आपातकाल के खात्मे की घोषणा हो गई। यानी EMERGENCY के बाद हुए चुनाव में INDIRA GANDHI को करारी शिकस्त मिली। खुद भी हारी, बेटे sanjay gandhi भी अपनी सीट नहीं बचा पाए। बाईस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर को मोरारजी देसाई की अगुवाई में जनता पार्टी की मिलीजुली सरकार बनी।
जनता पार्टी की सरकार बनी थी, लेकिन जनता पार्टी की सरकार के अंदर भी घमासान मच गया। देश में कई राजनीतिक अस्थिरता हुई, जिसने फिर इंदिरा का साथ दिया। जनवरी 1980 में फिर चुनाव हुए और इस चुनाव में फिर इंदिरा की कांग्रेस ने तीन सौ तिरपन सीटों पर जीत दर्ज की। आपातकाल का भले ही अंत हो गया था, लेकिन अपने पीछे जुल्म सितम की एक अंतहीन कहानी छोड़ गया, जो आज़ाद हिंदुस्तान के लोकतंत्र पर किसी बदनुमा दाग से कम नहीं है।